जब चुनाव में टिकट देने का बारी आया, सबसे पहला टिकट तो आपने अपने लिए रख लिया, दूसरा टिकट की बारी आई तो अपने जीजा को लड़ा दिया। आप कहिए कि हमारा परिवार फर्स्ट है और हम फर्स्ट हैं, ये मत कहिए कि बिहार फर्स्ट और bihari first. के बाद जो और तीन टिकट बांटने की बारी आई तो आप पर इंजाम लगा कि आपने करोड़ों रुपया लेकर अपने टिकट को बेच दिया। अपने समाज के कितने नेता को आपने आगे किया? paswan समाज में और भी लीडर है ना, को जरूरत है कि उसके मुद्दों पर कोई काम हुआ कि नहीं, उससे उनको फर्क पड़ता है। जनता के लिए अगर वो काम करते तो वो चुटिया धारण कर लेते या फिर तिलक लगा के सिंदूर जैसे करती है महिलाएं, नाक से लेकर पूरा माथा तक कर लेते, उससे उसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बिहार के लिए आप कुछ काम करते तब ज़्यादा अच्छा हो। मोदी जी से आपने सवाल किसी दिन किया, एजुकेशन विभाग से उनके सवाल कुछ किया कि बिहार के शिक्षा व्यवस्था का इतना निचला स्तर पर चला गया है, उसके लिए क्या कर रहे हैं नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार? आपने अपने समाज के लिए भी कोई भी काम नहीं किया है। बस उनसे इतना पूछना चाहता हूं कि आपके लिए पांच कौन सा काम कर दिया paswan समाज के लिए, अगर कोई भी गिना दे तो मैं आ, उनका ऋणी हो जाऊं। पिछले दस साल की बात ही कर रहा हूं, कभी मैं उनको सवाल पूछते नहीं देखा मोदी गवर्नमेंट से, या अपने ही सरकार, उनकी ही सरकार थी, तो उससे सवाल तो पूछना था कि बिहार के लिए कौन सा ऐसा योजना आया कि जिससे बिहार के बच्चों का भविष्य उज्जवल हो सके। ऐसा कोई भी चीज़ सवाल पूछते मैंने chirag paswan को क्यों नहीं? chirag paswan ने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे बिहार कहे कि bihari first का नारा जो उन्होंने दिया था उसका एक परसेंट भी कोई काम हुआ हो तो मैं अपना नाम चेंज। chirag paswan को मौका मिला तो उस हिसाब से काम करने के लिए आपके अंदर जब जज्बा है तो उस काम को करके दिखाइए। आप बयानबाजी करने में आगे रहे और जब दस साल आपको मौका मिला तो आप जैसे संसद में गए और बैठ के मोदी जी का भाषण सुन रहे हैं और उसके अब अलावा ताली पीट रहे हैं या तो हाथ पीट रहे हैं या कुछ कर रहे हैं। समाज को बरगलाने का जो काम कर रहे हैं chirag paswan, आगे जाके उनको भुगतना पड़ेगा। अभी आपको नेता मान के लोगों ने वोट कर दिया, पाँच के पाँच सीट आपको जिताया, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट आपका रहा, उस हिसाब से आप काम करने पर क्यों नहीं फोकस कर रहे हैं? आज आज से पाँच साल तक आप जो जो काम करेंगे उसका ब्यूरो मैं इसी चैनल के माध्यम से लूँगा। एक एक चीज़ का हिसाब लिया जाएगा, जनता के बीच आपके एक एक बात को रखा जाएगा। तो आप भी समझ लीजिए आगे पाँच साल आपके लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है। chirag paswan ये सारा काम करने में फोकस रखते, अगर उन्होंने स्कूल की दशा सुधार दी होती, अगर उन्होंने स्वास्थ्य केंद्र की दशा सुधार दी होती, अगर इन्होंने रोटी कपड़ा मकान के लिए एक फैक्ट्री कहीं लगा दिया होता, तो आज जब चुनावी क्षेत्र में जब वो खड़े थे, जब बयानबाजी चल रहा था, भाषणबाजी चल रहा था, जब हिंदू मुस्लिम हो रहा था उनके मंच से, तब वो टोकते उस बात को और कहते कि ये बात गिनाइए कि मैं अपने क्षेत्र में स्कूल का सबसे, ये स्कूल सबसे बड़ा स्कूल मैंने बनाया है जो कि पूरे विश्व स्तर में सबसे बढ़िया है, ये बात करते। मैंने हॉस्पिटल ये बनाया है जो पूरे बिहार में सबसे टॉप पर है, फैक्ट्री लगाया है जिसमें पूरे पूरे बिहार के नहीं पूरे देश के लोग आके काम कर रहे हैं। ऐसा उन्होंने कहाँ कहा? केवल हिंदू मुस्लिम उनके मंच से होते रहा, वो चुपचाप सुनते रहे। उनके खिलाफ ये बातें बड़े दूर तक जाएगी अगर बात करने जाऊंगा तो।
नमस्कार, मैं हूं कमल, आप देखना शुरू कर चुके दोस्तों Free Bharat. आज हम बात करेंगे बिहार के चर्चित चेहरा chirag paswan का, ठीक है, जो बिहार जो 2000 जो 2020 के चुनाव में लाए थे एक नारा, Bihar first Bihari first. ये पहला क्वेश्चन आपसे रहेगा। दूसरा क्वेश्चन ये है कि chirag paswan अभी एक गए हुए थे इंटरव्यू में, वो बोल रहे थे कि हमारे बिहार के बच्चे अलग अलग स्टेट के अंदर में जाते हैं, जहां पे पढ़ने वाले बिहारी, पढ़ाने वाले बिहारी, और वहां के जितने भी कोचिंग संस्थान है वो व्यवस्था राजस्थानी। तो वैसा व्यवस्था हम बिहार के अंदर में, भागलपुर हो गया, अलग अलग जिला का नाम बताएं। तो भैया पिछले वो दस साल से मोदी जी के कैबिनेट में है, मोदी जी के साथ में काम कर रहे हैं, तो बिहार के लिए वो काहे ने काम किए? बड़का बड़का वादा करते हैं, Bihar First Bihari First का नारा लेकर के चले थे, उनका कुछ बैलून में हवा भर देते हैं, ओकर बाद है जो फुस से नहीं निकल जा रहा है। उनका ये क्या लग रहा है बताइए, बिहार में कुछ किए हैं वो?
जब <clears throat> जब पहली बार नारा दिए chirag paswan कि Bihar First Bihari First, तो लोगों ने सोचा कि chirag paswan बहुत अच्छा काम करने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उनके पिताजी स्वर्गीय ramvilas paswan जी बहुत सारा काम किए बिहार में, उन्होंने ऐसा नहीं है कि कुछ काम नहीं किया, लेकिन जब chirag paswan को मौका मिला तो उस हिसाब से काम करने के लिए आपके अंदर जब जज्बा है तो उस काम को करके दिखाइए। आप बयानबाजी करने में आगे रहे और जब दस साल आपको मौका मिला तो आप जैसे संसद में गए और बैठ के मोदी जी का भाषण सुन रहे हैं और उसके अब अलावा ताली पीट रहे हैं या तो हाथ पीट रहे हैं या कुछ कर रहे हैं। बस यही मैंने संसद में उनको देखा। कभी आपको सवाल, पिछले दस साल की बात ही कर रहा हूँ, कभी मैं उनको सवाल पूछते नहीं देखा मोदी गवर्नमेंट से, या अपने ही सरकार, उनकी ही सरकार थी तो उससे सवाल तो पूछना था कि बिहार के लिए कौन सा ऐसा योजना आया कि जिससे बिहार के बच्चों का भविष्य उज्जवल हो सके।
पिछले दस साल में,
ऐसा कोई भी चीज़ सवाल पूछते मैंने chirag paswan को क्यों नहीं देखा? दस साल का समय ऐसा तो नहीं है कि आप पाँच दिन के लिए रहे हों, पाँच महीने के लिए रहे हों। दस साल का समय बहुत बड़ा समय होता है।
हम्म।
उस समय में आप कहिएगा कि आखिरी समय में हम बाहर हो गए, बाहर हुए वो भी आपकी गलती। आप सोच रहे होंगे कि लोगों ने कहा जब चुनाव से आप बाहर हुए तो आपके चिरा चचा जी ने आपका सिंबल से लेकर सब चीज़ खींच लिया, वो अलग बात है। लेकिन उससे पहले जब संसद में आप बैठते थे, नरेंद्र मोदी के शागिर्द में आप बैठते थे, मोदी जी से आपने सवाल किसी दिन किया? एजुकेशन विभाग से उनके सवाल कुछ किया कि बिहार के शिक्षा व्यवस्था का इतना निचला स्तर पर चला गया है, उसके लिए क्या कर रहे हैं नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार, और तीसरा बार सप, तीसरी बार शपथ लेके आ रहे हैं नरेंद्र मोदी। आप इस बार क्या कीजिएगा ये बताइए पूरे जनता को, बिहार के जनता को बताइए कि क्या कीजिएगा। आपने केवल जो बैलून में हवा भर के उसको फुसकी बना के छोड़ने का जो ख्वाब बुन लिया है, बस जनता के बीच जब आते हैं तब कहते हैं ये कर देंगे वो कर देंगे, जब आपको करने का वक्त आता है तो पीछे हाथ जोड़ के ऐसे बैठ बैठे रहते हैं या फिर ताली मारते आप नजर आते हैं।
2024 के चुनाव में ही पहले हिंदू मुसलमान हुआ, फिर मछली पर बयानबाजी हुआ, फिर मुजरा वाला बयान मोदी जी दिए और उसके बाद कुछ नहीं बिहार के अंदर, फिर आपका सरकार भी बन गया। और chirag paswan देखते हैं कुछ नहीं कर रहे बिहार के लिए, फिर दस साल से वो सांसद है। क्या बताइए, पाँच सौ काम मुझे बताइए कि वो किए हैं बिहार के अंदर में काम।
अभी तक मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया ऐसा कि कोई काम ऐसा कर दिया हो chirag paswan ने।
तो जनता ने क्यों उसको चुन करके फिर वैसे व्यक्ति को सांसद बना रहा है?
उनके पिताजी ने बहुत सारे काम किए, ऐसा नहीं है कि उन्होंने कुछ नहीं किया। उन्होंने रेलवे के जरिए बहुत सारा काम किया। हाजीपुर में रेलवे का अच्छा विकास हुआ उनके रीजन में। हाजीपुर में कई सारे ट्रेनें चलने लगी राजधानी, और वहाँ पर और भी फैक्ट्रियाँ वगैरह भी लगी रेलवे वगैरह की। लेकिन उसका श्रेय आपके पिताजी को जाता है, ramvilas paswan जी को जाता है, chirag paswan को नहीं जाता है। chirag paswan ने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे बिहार कहे कि bihari first का नारा जो उन्होंने दिया था उसका एक परसेंट भी कोई काम हुआ हो तो मैं अपना नाम चेंज कर दूंगा।
और bihar first bihari first का जो नारा लेकर के आया था वो नीतीश कुमार के खिलाफ में लेकर के आया था। और आज नीतीश कुमार जी के साथ में वो चले गए हैं। लेकिन पिछले दस साल के अंदर में बताइए, बोले bihar first bihari first, मुझे तो ये लगता है कि उसका परिवार फर्स्ट, पूरा परिवार है जो फर्स्ट हो गया और पूरा एमपी विधायक सांसद है जो बन के साथ पार्लियामेंट पहुंच रहा है। इस पर क्या बोलेंगे?
बिल्कुल सही, जब चुनाव में टिकट देने का बारी आया, सबसे पहला टिकट तो आपने अपने लिए रख लिया, दूसरा टिकट की बारी आई तो अपने जीजा को लड़ा दिया। आप कहिए कि हमारा परिवार फर्स्ट है और हम फर्स्ट हैं, ये मत कहिए कि bihar first और bihari first है। उसके बाद जो और तीन टिकट बांटने की बारी आई तो आप पर इंजाम लगा कि आपने करोड़ों रुपया लेकर अपने टिकट को बेच दिया। अपने समाज के कितने नेता को आपने आगे किया? paswan समाज में और भी लीडर है ना, paswan के अगर आप नेता बनते हैं तो paswan के लिए कौन सा काम किया? paswan के कौन सा नेता को उठाकर आपने खड़ा किया जो कि चुनाव में आपका नेतृत्व करे? आपने किसी को टिकट नहीं दिया। आपने अपने समाज के लिए भी कोई भी काम नहीं किया है। उनके समाज के लोगों से भी मैं पाँच, बस उनसे इतना पूछना चाहता हूं कि आपके लिए पांच कौन सा काम कर दिया paswan समाज के लिए, अगर कोई भी गिना दे तो मैं आ, उनका ऋणी हो जाऊंगा। बिहार के लिए काम करने वाले लोग केवल बात नहीं बनाते, काम करके दिखाते हैं। आपने केवल बात बनाया है पिछले दस साल में भी और आगे पाँच साल भी आप बात ही बनाएंगे, ऐसा मुझे लगता है।
तो ये आरएसएस और बीजेपी के गोद में जाकर के बैठ के ऐसा विपक्ष वाले हैं जो tejashwi yadav भी आरोप लगाए हैं इस बार की। अबरी तो गट्टा पूरा बांध लिया यहाँ से यहाँ तक, अभी चुटकियों बांध ले वो भी बोले हैं tejashwi yadav, मेरी बात नहीं है, tejashwi yadav का बोलना है। तो क्या लगता है वो आरएसएस और बीजेपी के गोद में बैठ या कोई, इसीलिए कोई भी मतलब कि संसद में ऐसा बिल आता है तो पास नहीं कर पाता। क्या अभी आप फिलहाल देख लीजिए कि लगभग कई एमपी को है सो जो निकाला गया तो उस पर कुछ बयान वो नहीं, उन्होंने कुछ नहीं दिया था, हुआ था ना।
हम्म, अरे गट्टा बांधने और वो तो उनका पर्सनल चॉइस है, वो भले ही टीका चंदनधारी हो जाए और पीछे चुटिया लटका लें, उससे उस किसी जनता को उससे क्या, जनता को ज़रूरत है कि उसके मुद्दों पर कोई काम हुआ कि नहीं, उससे उनको फ़र्क पड़ता है। जनता के लिए अगर वो काम करते तो वो चुटिया धारण कर लेते या फिर तिलक लगा के सिंदूर जैसे करती है महिलाएं, नाक से लेकर पूरा माथा तक कर लेते, उससे उसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बिहार के लिए आप कुछ काम करते तब ज़्यादा अच्छा होता।
कि बिहार के लिए अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है, आप बताइएंगे कि पिछले 10 साल के अंदर में शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार के फील्ड में जहां से इन्होंने सांसद था, क्या वहां पे कुछ किया डेवलपमेंट के मामले में? क्या अच्छा स्कूल बनाया? क्या कभी यह स्कूल के अंदर में विजिट किया है कि सरकारी स्कूल बढ़िया है कि स्वास्थ्य स्कूल बढ़िया है, स्वास्थ्य बढ़िया है कि नहीं, वहाँ इलाज अच्छे से हो रहे हैं, कभी इन्होंने चेक करने के लिए गया? कई बार है जो उन्होंने सांसद रहे, लेकिन अभी ये जो बिहार के लिए भला तो कुछ नहीं कर पा रहे हैं वो।
आपने कहा कि स्कूलों का विजिट, अगर chirag paswan ये सारा काम करने में फोकस रखते, अगर उन्होंने स्कूल की दशा सुधार दी होती, अगर उन्होंने स्वास्थ्य केंद्र की दशा सुधार दी होती, अगर उन्होंने सड़क परिवहन और क्या कहते हैं उसको, अगर इन्होंने रोटी कपड़ा मकान के लिए एक फैक्ट्री कहीं लगा दिया होता, तो आज जब चुनावी क्षेत्र में जब वो खड़े थे, जब बयानबाजी चल रहा था, भाषणबाजी चल रहा था, जब हिंदू मुस्लिम हो रहा था उनके मंच से, तब वो टोकते उस बात को और कहते कि ये बात गिनाइए कि मैं अपने क्षेत्र में स्कूल का सबसे, ये स्कूल सबसे बड़ा स्कूल मैंने बनाया है जो कि पूरे विश्व स्तर में सबसे बढ़िया है, ये बात करते। मैंने हॉस्पिटल ये बनाया है जो पूरे बिहार में सबसे टॉप पर है, मैंने ये स्कूल बनाया है, हॉस्पिटल बनाया है, ऐसा आ, क्या बोलते हैं उसको, फैक्ट्री लगाया है जिसमें पूरे पूरे बिहार के नहीं पूरे देश के लोग आके काम कर रहे हैं। ऐसा उन्होंने कहाँ कहा? केवल हिंदू मुस्लिम उनके मंच से होते रहा, वो चुपचाप सुनते रहे। उनके खिलाफ ये बातें बड़े दूर तक जाएगी अगर बात करने जाऊंगा तो।
यदि बिहार के अंदर में नहीं यदि सब एजेंडों पे काम किया तो मुझे ऐसा लग रहा है कि भविष्य के अंदर में नेता उसको नहीं मानेगा लोग। यदि ओबीसी और एससी एसटी के बात वो नहीं किया तो आगे फ्यूचर में एक बहुत बड़ा इसको झटका लगने वाला है पूरे बिहार के अंदर में।
समाज को बरगलाने का जो काम कर रहे हैं chirag paswan, आगे जाके उनको भुगतना पड़ेगा। अभी आपको नेता मान के लोगों ने वोट कर दिया, पाँच के पाँच सीट आपको जिताया, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट आपका रहा, उस हिसाब से आप काम करने पर क्यों नहीं फोकस कर रहे हैं? आज आज से पाँच साल तक आप जो जो काम करेंगे उसका ब्यूरो मैं इसी चैनल के माध्यम से लूँगा। एक एक चीज़ का हिसाब लिया जाएगा, जनता के बीच आपके एक एक बात को रखा जाएगा। तो आप भी समझ लीजिए आगे पाँच साल आपके लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है।
तो अब वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, बहुत लंबा वीडियो हो गया है।
चलिए, तो आप chirag paswan के बारे में क्या बोलते हैं? यदि उन्होंने काम किया है तो कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर दीजिए और बाकी Facebook पेज पे इस वीडियो को देख रहे पेज को फॉलो कीजिएगा, YouTube पर देखे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय बिहार।